पिछले 2 दिनों से भारी बारिश की वजह से पेच जलाशय पूरी तरह पानी में लबालब होने से नदी में पेच जलाशय का पानी छोड़ा जा रहा है। पेच जलाशय के 16 दरवाजे 2 मीटर से खोले गए, जिसमें बड़े पैमाने पर पेच नदी में पानी आने से पेच नदी उफान में बह रही है। बारिश होने से आसपास के छोटे बड़े तालाब पानी की वजह से लबालब दिखाई दे रही हैं। खेत खलिहान में बारिश का पानी जमा होने से खेतों की फसलों को भारी नुकसान होता दिखाई दे रहा है, जिससे किसानों को आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ रहा है। आपको बता दें कि नदी किनारे बसे गांव के लोगों को पहले ही प्रशासन ने अलर्ट कर दिया है। आने वाले दिनों में भारी बारिश होने का अंदेशा मौसम विभाग की ओर से जताया जा रहा है, जिस वजह से पेच जलाशय के पानी का स्तर और बढ़ने की आशंका निर्माण होने से पेच जलाशय और पेच नदी में बड़े पैमाने पर पानी छोड़े जाने की परिस्थिति निर्माण हो सकती है। इसलिए आसपास के गांवों को पहले ही प्रशासन की ओर से सतर्क रहने का इशारा दे दिया गया है।
भारी बरसात की वजह से पारशिवनी शहर और आसपास के गांव कस्बों में बड़े पैमाने में बरसात का पानी गिरने से पेच डैम भी पूरी तरह से ओवरफ्लो हो चुका है, जिसकी वजह से आज पेच डैम के 16 के 16 दरवाजों में से पेच नदी में बड़े पैमाने में पानी छोड़ा जा रहा है, जिसकी वजह से नदी दोनों और बड़े इसमें बह रही है, जिसकी वजह से आसपास के गांव कस्बों को पहले ही अलर्ट किया गया है, जो कि किसी अप्रिय घटना ना हो। आप देख सकते हैं पेच डैम के 16 के 16 दरवाजे 2 मीटर से खोल दिए गए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर बौछार दिखाई दे रही है। अच्छा नयन रम्य नज़ारा यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी नज़ारे को अपनी आंखों में कैद करने के लिए बड़े पैमाने पर यहाँ पर्यटक दूर दूर से यहाँ पर आते हैं और इस अद्भुत नज़ारे का लाभ लेते हैं। आप देख सकते हैं कि जो फव्वारे उठ रहे हैं, ये नज़ारा nagpur जिले में ही देखा जा सकता है। और इस पानी का बहाव कितना तेज है, नदी कितनी उफान पर है, यह यहाँ दिखाई दे रहा है। इसलिए प्रशासन ने कहा है कि आसपास के गांव वालों को अलर्ट किया गया कि कोई भी नदी के पास ना जाए और ना ही इसे पार करने की कोशिश करे।
INBCN news के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।